बूर्णिंग दोस्तों आज काफी समय के बाद आपके सामने अपडेट लेके आ रहा हूं समृद्धि महामार्क के जैसे के आप जानते हैं बहुत दिनों से लोकडाउन चल रहा है अभी भी लोकडाउन चल रहा है लेकिन यहीं मुझे दवाखने में काम था इसी और जाना था इसलिए आज यह वीडियो आपके लिए बना रहा हूं तो अभी हम आप होचे है समृद्धि महामार्क के स्टार्टिंग पॉइंट पर ज समृद्धि महामार्क के वीडियोज राउन रिपोर्ट इस टाइटल के अंडर मैंने काफी वीडियोज बनाया है समृद्धि महामार्क के कंस्ट्रक्शन के तो दोस्तों अभी हम आप होचे है जिरो पॉइंट पे समृद्धि महामार्क के या स्टार्डिंग पॉइंट प पहले पार्ट में आपने ये नजारा देख लिया होगा तो अभी बैक कैमेरा से मैं आपको दिखाता हूँ कि यहां की कंस्ट्रक्शन अभी किस प्रकार शुरू है आज तारीख है 20 माई 2021 जैसे के हम सभी जानते हैं हमारे मानिया मुख्यमंत्री जी ने बताया था कि लगबग 1 माई 2021 से ये रास्ता ऑपरेशनल हो जाएगा शिरिडी तक लेकिन यहां का कंस्ट्रक्शन अभी 20 माई आज है तो आप देख सकते यहां का कंस्ट्रक्शन किस प्रकार शुरू है इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि अगले कितने माईने तक अभी भी ये ऑपरेशनल नहीं हो सकता है अभी जहां मैं खड़ा हुई है स्टार्टिंग पॉइंट है और यहां पर काफी बड़ा इंटर्चेंज बन रहा है अभी जो पहला इंटर्चेंज होगा समृति ममार्क का यह जो आप रास्ता देख रहे है दोस्तो यह आ huggingना के ओर से जो मेरा गाव है यहां से करिब करिब पांच किलोमेटर के दूरी पर है और यह जो रास्ता देख रहे है आप यह जाता है मूंबई की और जो यहां से लगबग 8.5 किलो मिटर आता है 9.5-9 किलो मिटर यहां से मूंबई है और ये पुराना है और ये अभी बन रहा है नया समुर्दी महामार्थ यह जो बोर्ड आपको दिख रहा है यह बोर्ड इसके और यह अपनी डैट्सन रेडी गो आज मैं अपनी इस गाड़ी से आया हूँ क्योंकि मुझे दवा खाने में काम है यहां से करीब करीब 3-4 किलोमेटर इनाखपूर्थ सिटी के और नैशनल कैंसर इंस्ट्रूट करके एक बड़ा सा हॉस्पिटल अभी नया नया बना है वहाँ पर मुझे जाना है जो जामठा स्टिडियम के पास आता है और उससे पहले 2-3 किलोमेटर का यह इधर का नजर आपको मैं दिखा दूँगा इससे आपको पता चलेगा कि समरुद्धि मामार का कंस्ट्रक्शन अभी कहा शुरू है तो एक बार हम इस बोर्ड के पास जाके देखते हैं यह देखें दोस्तों मेगा इंजिनेरिंग इंफास्ट्रक्शर लिमिटेड यह कंपनी इस कार्यक अंजाम दे रहें और इसका 28 जून 2021 तक दिया है कंप्लिशन पिरेड और अभी जो आप देख रहे हैं इससे आपको पता चलेगा काफी बड़ा इंटर्चेंज यह दिख रहा है इस जगह का नाम है शिव मड़का तो चलिए चलते आगे देखते हैं दो तिन किलोमेटर तक कैसा वर्किंग प्रोग्रेस है तो यह दिखे दोस्तो नागपुर की तरफ जाने वाला रास्ता और यह है FST का गोडाउन जिसमें स्टोरिज मट्रेल रखा जाता है और यहां से हम जाएंगे अभी यह पूरा जो आप देख रहे हैं यह पूरा इंटर्चेंज बना है चलिए बढ़ते थोड़ा सा आगे